के के पाठक के साथ बहुत बड़ा गेम, पटना डीएम बने बहुत बड़ा मुद्दा, और क्या शिक्षक और अभ्यर्थियों के लौटेंगे दिन। नमस्कार, आदाब और दिल से प्रणाम आप तमाम प्यारे प्यारे साथियों के साथ, तमाम शिक्षक बंधुओं और तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों को। मैं हूं एस के चौधरी। दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी के समक्ष हाजिर हूं बिहार की सियासत को लेकर और शिक्षा व्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभाव को लेकर। क्या असर पड़ेंगे बिहार के तमाम शिक्षकों पर और क्या असर पड़ेंगे तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के ऊपर। इससे पहले कि इस बिंदु को हम विस्तार पूर्वक प्रस्तुत करें, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, इन दोनों बिहार की सियासत काफ़ी गहमा गहमी के साथ चल रही है और हम आपको बता दें कि किसी भी समय बिहार में सरकार बदल सकती है और ये उम्मीद जताई जा रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही रहेंगे, लेकिन भाजपा गठबंधन के साथ में रहेंगे। साथियों, अहम दिन है 27 जनवरी 2024, जिस दिन बहुत बड़ा मुद्दा छनकर आएगा और उम्मीद जताई जा रही है कि 28 जनवरी 2024 को एक बार फिर से मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले सकते हैं नीतीश कुमार भाजपा के साथ मिलकर, क्योंकि खुले तौर पर नहीं लेकिन अपने शब्दों में माननीय मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कह दिए हैं कि किसी भी फाइल को आरजेडी मंत्री के पास नहीं भेजा जाए, यानी आरजेडी मंत्री के पास किसी भी फाइल, किसी भी विभाग से संबंधित फाइलों को भेजने से रोका गया है। अब जो भी फाइल बढ़ेंगे वो नए मुख्यमंत्री के कार्यकाल में बढ़ेंगे, ये स्पष्ट शब्दों में माननीय मुख्यमंत्री ने कह दी है। अब साथियों, हम आपको बताते हैं कि क्या गेम चल रहा है KK Pathak महोदय के ऊपर, आइए जानते हैं। साथियों, आप सभी जान चुके हैं कि KK Pathak बिहार के अपर मुख्य सचिव, शिक्षा सचिव और पटना डीएम के बीच तनातनी बिल्कुल जारी था और इसी क्रम में एक तरफ पटना डीएम विद्यालयों को बंद कर रहे थे, दूसरी तरफ माननीय KK Pathak महोदय विद्यालय को खुले रहने की चेतावनी दे रहे थे पत्रों के माध्यम से, परंतु अंत में उन्होंने भी समय परिवर्तन को लेकर पत्र जारी कर दिया। लेकिन ये खबर है कि अभी के बिहार के तमाम जिलों में एक को छोड़कर किन्हीं भी डीएम के द्वारा विद्यालय के समय में ना तो परिवर्तन किया गया है और ना ही विद्यालय को बंद किया गया है। इसी क्रम में साथियों, बहुत बड़ी खबर आई कि देर रात, देर शाम एक पत्र जारी कर दिया गया जिसके अनुसार पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह को तबादला कर दिया गया है।
लेकिन हम आपको अहम बातें बता दें साथियों, आप बने रहेंगे दोस्तों, बहुत बड़ी खबर मैं बताऊंगा, क्योंकि इससे पहले इस मुद्दे को जानना जरूरी है। पटना डीएम को ट्रांसफ़र कहाँ किया गया ये जान ले साथियों कि अब वे मुख्यमंत्री के विशेष सचिव बना दिए गए हैं। आप पत्र देख सकते हैं साथियों, जिसमें लिखा गया है कि श्री चंद्रशेखर सिंह भारतीय प्रशासनिक सेवा 2010 समाहर्ता एवं जिला पदाधिकारी पटना अतिरिक्त प्रभार बंदोबस्त पदाधिकारी पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक विशेष सचिव मुख्यमंत्री सचिवालय बिहार पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। तो साथियों, उनका ट्रांसफ़र अन्यत्र जिलाधिकारी के रूप में नहीं, मुख्यमंत्री सचिवालय में हुआ है, यानी मुख्यमंत्री के घर में हुआ है। माननीय मुख्यमंत्री ने ऐसे डीएम को अपने पास बुला लिया है, अपना करीबी बना लिए हैं, अपने कार्यों को देखने के लिए बुलाए हैं। तो अब सवाल उठता है कि kk Pathak के साथ क्या होगा? होगा वही साथियों जो लोग आशा कर रहे थे। उम्मीद जताई जा रही है कि अब kk Pathak महोदय को अपने इस विभाग से हाथ धोना होगा और दूसरे विभाग में जाना होगा, यही उम्मीद है। ये बहुत बड़ा गेम है साथियों, क्योंकि आप समझ ले कि बिहार सरकार मुख्यमंत्री के रूप में भाजपा के साथ गठबंधन करके सरकार बनाने जा रही है और बीते दिन आप सभी अवगत है, पूर्व उप मुख्यमंत्री और भाजपा राज्यसभा सांसद श्री सुशील कुमार मोदी द्वारा kk Pathak को हटाने की सिफारिश, हटाने की मांग की गई थी सीएम महोदय के साथ। उन्होंने मांग की थी मुख्यमंत्री से कि kk Pathak के द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में जनहित में कार्य नहीं किया जा रहा है, इसलिए अविलंब इस शिक्षा विभाग से इनको छुट्टी किया जाए। ऐसे में सवाल उठता है और यह स्पष्ट हो रहा है कि जब नीतीश सरकार भाजपा के साथ सरकार बनाने जा रही है और भाजपा के सांसद महोदय ही kk Pathak को हटाने की मांग कर रहे थे, तो स्वाभाविक है कि उनके शिक्षा विभाग बदल जाएंगे। इससे पहले आप गौर करेंगे साथियों कि जो भी शिक्षक के मुद्दे थे, शिक्षक बहाली से चाहे फर्जीवाड़ी के मुद्दे हो या फिर रिजल्ट के मुद्दे हो या सप्लीमेंट्री रिजल्ट के मुद्दे हो, किसी भी मुद्दे पर भाजपा के किसी भी नेताओं द्वारा कोई भी मांग नहीं की जा रही थी, परंतु kk Pathak को हटाने की मांग माननीय सुशील कुमार मोदी द्वारा उठाया गया। इससे आप अवगत है। तो साथियों, यह निश्चित है कि यह बहुत बड़ा गेम kk Pathak महोदय के साथ हुआ और ये संभावना नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा संभावना जताई जा रही है कि निश्चित रूप से उनके विभाग अब बदल जाएंगे।
अब साथियों आइए हम जानते हैं कि आखिर क्या शिक्षक और अभ्यर्थियों के दिन लौटेंगे। तो बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि सरकार बदलेगी और सरकार बदलने के बाद अभ्यर्थियों का मुद्दा भी है और शिक्षकों के मुद्दा भी है। अभ्यर्थियों के शिक्षक अभ्यर्थियों के मुद्दा बता दें साथियों कि तमाम अभ्यर्थी सप्लीमेंट्री की रिजल्ट की मांग को लेकर पटना की धरती पर इस कड़ाके ठंड में जमे हुए हैं, तो उधर बीपीएससी टीआरई 2 के अंतर्गत चयनित अभ्यर्थी विद्यालय आवंटन के इंतजार में बैठे हैं। अब सवाल होता है कि आखिर कब विद्यालय का आवंटन होगा, क्योंकि 10 दिनों में ही टीआरई 1 का विद्यालय का आवंटन हो चुका था और यहाँ लगभग 15 दिन बीतने को है, विद्यालय आवंटन की शुरुआत नहीं हुई है। इससे उपापोह की स्थिति बन चुकी है चयनित अभ्यर्थियों के साथ। लेकिन साथियों हम आपको बता दें कि नवचयनित शिक्षकों को घबराने की आवश्यकता नहीं, उनका विद्यालय आवंटन होगा और वो आवंटन नए सरकार के क्रेडिट के साथ होगा, निश्चित रूप से होगा, नए सरकार के क्रेडिट के साथ होगा। विद्यालय आवंटन निश्चित रूप से होगी, इसमें कतई इनकार नहीं किया जा सकता है। एक और बड़ी बात बता दूं दोस्तों कि नियोजित शिक्षकों की जहां तक मामले हैं तो नियोजित शिक्षक के दिन लौटने के आसार नहीं लग रहे हैं नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने के बाद, क्योंकि हम आपको बता दें कि आए दिनों शिक्षकों के लिए जो भी रणनीति बनाई गई है, जो भी फरमान आए हैं, वो शिक्षकों के अहित में आए हैं। उसके बाद विद्यालय से संबंधित जो भी आए हैं, शिक्षकों के साथ साथ छात्रों के अहित में भी आए हैं। अब यहाँ पर सरकार बदलेगी और नए भाजपा गठबंधन के साथ जाएंगी तो स्वाभाविक है कि नीतीश सरकार, वर्तमान सरकार शिक्षकों के साथ बदले की भावना से आएंगी। वो इस रूप में कि बीते विधानसभा के चुनाव में तमाम नियोजित शिक्षकों ने बड़ी संख्या में एकजुटता के साथ तेजस्वी सरकार को समर्थन दिया था और वोट भी किया था। भले ही तेजस्वी सरकार नहीं कुछ कर पाई नियोजित शिक्षकों के साथ, लेकिन अब हो सकता है कि बदले की भावना के साथ नियोजित शिक्षकों के साथ कार्रवाई हो, क्योंकि एक भी बातें नहीं मानी जा रही है नियोजित शिक्षकों के, और उन पर दिन प्रतिदिन एक से बढ़कर एक बोझे ढाए जाते रहे हैं।
यहाँ तक कि साथियों, आप सभी अवगत है कि विशिष्ट शिक्षक को लेकर लाखों की संख्या में राय पहुंची थी सरकार के पास, विभाग के पास कि इसका विद्यालय अध्यापक नाम रखा जाए, उस पर नहीं सहमति बनी और विशिष्ट शिक्षक नियमावली के शब्दों को हटाने की मांग की गई थी और ये तमाम लाखों की संख्या में विचार गया था, उस पर भी अमल नहीं किया गया। तो अब मौका मिल मिल जाएगा वर्तमान नीतीश सरकार को भाजपा गठबंधन के साथ नियोजित शिक्षकों के साथ बदले की भावना का मजे लेने का। तो साथियों, ये अहम खबर है और तमाम धैर्य बनाकर रखने हैं तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ साथ तमाम शिक्षक बंधुओं का। आखिर देखना है कि होता क्या है। नियोजित शिक्षकों की प्रमुख मांगों में रहा है कि तमाम अगर परीक्षा ही देनी पड़े तो हर हाल में तमाम नियोजित शिक्षकों को एक से अधिक पदों पर आवेदन करने के मौके दिए जाए, ताकि सीटें की सीटों की संख्या पर्याप्त है और अभ्यर्थियों को ऊंचे पदों पर जाने का अवसर मिल जाए, क्योंकि विभाग विभागीय परीक्षा नहीं हो रही है तमाम शिक्षकों के साथ। ये एक रूप से कहा जाए तो नई भर्तियां कहा जाए, परीक्षा शुल्क भी देने पड़ रहे हैं, तो एक से अधिक पदों पर निश्चित रूप से आवेदन करने का मौका मिलना चाहिए। दूसरी बड़ी मांग रही है ऐच्छिक स्थानांतरण का, तो देखना है कि इस पर नई सरकार काम करती है कि नहीं। हम फिर मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में नए ताज़ा खबर के साथ। तब तक के लिए कहते हैं साथियों, शेयर कर देंगे, लाइक करेंगे और अच्छे कमेंट के साथ आप सूचना भेजेंगे। हम फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।